Hello and welcome to IJ-Academy. Students, we are discussing Indian art and culture और indian art and culture के अंदर हम पढ़ रहे हैं cultural places of interest. जितने भी इंडिया के अंदर कल्चरल प्लेसेस हैं which have rich cultural significance from north to south and from west to east हम उनको डिस्कस कर रहे हैं। और उन प्लेसेस के अंदर जो भी फेमस मॉन्यूमेंट्स हैं और अगर कोई ऐसा यूनिक फीचर है जो न्यूज़ में रह चुका हो, उन सभी चीज़ों को हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। सो आप बने रहिए हमारे साथ और अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो आप हमारी IJ-Academy को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी वीडियोस हम अपलोड करने वाले हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अगर आपको याद होगा जब हमने इसका पहला पार्ट किया था तो मैंने आगरा से स्टार्ट किया था और कल हम हैदराबाद तक गए थे। अगर मैं आपको एक क्विक रिव्यू दे दूं कि हमने क्या-क्या पढ़ा अभी तक, तो अभी तक हमने कुछ कल्चरल प्लेसेस को पढ़ा है। Number 1 Agra, then Agartala, Ahmedabad, Amritsar, Bodh Gaya, Bhimbetka, Chandigarh, Champaner, Pavagadh archaeological park, Delhi, Darjeeling Himalayan railways, Golconda, Guwahati, Goa, Hampi and Hyderabad. हमारा जो कल का जो लास्ट कल्चरल प्लेस था हमारा वो था कौन? हैदराबाद। आज हम हैदराबाद से जो है ना आगे बढ़ेंगे, है ना। तो कहाँ गया हमारा हैदराबाद? आज हम हैदराबाद से आगे अपने डिस्कशन को ले जाते हैं और हैदराबाद से आगे जब हम अपने डिस्कशन को लेते हैं तो यहाँ पे जो डिस्कशन है ये स्टार्ट होता है जयपुर से। और अगर आपको याद होगा तो सबसे पहली बात जयपुर के बारे में ये है कि जयपुर को किसने फाउंड किया था। इट वाज महाराजा जय सिंह। कौन? महाराजा जय सिंह ने फाउंड किया जयपुर को in the seven twenty, seventeen twenty seven में। तो 1727 में महाराजा जय सिंह ने फाउंड किया जयपुर, सबसे पहली, पहली बात यह है। Number second, uh, is that it is also called pink city. इसको पिंक सिटी भी कहा जाता है। UNESCO in the year 2019 declared pink city Jaipur as UNESCO world heritage site. तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि सबसे रीसेंट, सबसे रीसेंट जो यहाँ पे सिटी है वो कौन सी बनी जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट यहाँ पे उसको डिक्लेयर किया गया, तो नाम है जयपुर और स्टेट है राजस्थान। पिंक सिटी का नाम यहाँ पे नहीं भूलना है, है ना। तो पिंक सिटी को 2019 में यहाँ पे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टाइटल यहाँ पे दिया गया। अब क्यों दिया गया इसको टाइटल? क्योंकि इसमें कुछ ग्रैंड मॉन्यूमेंट्स यहाँ पे मौजूद हैं जो लगभग जो राजपूत पीरियड यहाँ पे था जो लगभग इसी में यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किए गए। और सबसे पहला मॉन्यूमेंट जो आपको राज-, जयपुर के अंदर मिलेगा उसे हम कहते हैं जंतर मंतर। क्या कहते हैं? जंतर मंतर। जंतर मंतर को हम एस्ट्रोनॉमिकल वंडर भी कहते हैं। अगर हम इस जंतर मंतर को देखेंगे तो सवाई जय सिंह सेकंड ने इसको बनाया था। और जंतर मंतर इतना इंपॉर्टेंट है कि 2010 में जंतर मंतर को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टाइटल दिया गया।
So monument number first is Jantar Mantar. Monument number second is Nahargarh. अब जो नाहरगढ़ है ये एक फोर्ट है, तो आप याद रख सकते हैं कि जो नाहरगढ़ फोर्ट है ये भी आपको कहाँ पे मिलेगा, ये भी आपको जयपुर के ही अंदर मिलेगा। Monument number three is Hawa Mahal. अब हवा महल पैलेस क्यों इंपॉर्टेंट है? हवा महल पैलेस ये एक कॉम्प्लेक्स है, ये एक पैलेस है, ये भी आपको जयपुर के अंदर ही मिलेगा। Monument number four is Amar palace. जो अमर पैलेस है, है ना, जो जयगढ़ फोर्ट और सिटी पैलेस, इसी को यहाँ पे अगर आप देखेंगे कहते हैं, तो अमर पैलेस भी यहाँ पे आपको मिलेगा। इसके साथ साथ अगर आप देखेंगे तो जल महल है ना, it is wonder of world, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो ये जल महल जो है ये बिल्कुल एक लेक के मिडल में आपको मिलेगा। जैसे ये एक लेक हो गया है ना, और इस लेक के बीच में, इस लेक के मिडल में आपको मिलेगा कौन, ये जल महल। इसलिए ये दुनिया का एक वंडर माना जाता है, है ना, क्योंकि it is situated in the middle of a lake. कौन, जल महल। तो यहाँ पे ये आप याद रख सकते हैं। कौन कौन सा आपने याद रखा monument? Monument number first is Jantar Mantar, then Nahargarh fort, then Hawa Mahal complex, Amar palace and Jal Mahal. ये कहाँ पे आपको दिखेंगे? जयपुर राजस्थान के अंदर ही आपको दिखेंगे। Then उसके बाद हम आगे जाएँगे। अगर यहाँ पे तुम देखोगे ना क्राफ्ट्समैन की तरफ या मास्टर क्राफ्ट्समैन जो वहाँ पे है, यहाँ पे बंदनी का नाम आप नहीं भूलना। कौन? यहाँ पे बंदनी का नाम नहीं भूलना है, क्योंकि अगर आप बंदनी को देखेंगे तो ये एक प्रकार का जो टेक्सटाइल प्रिंटिंग है वो बंदनी है। डायरेक्टली आपसे पूछेगा कि बंदनी जो है ये कहाँ का क्राफ्ट है ना, है, है ना, तो ये राजस्थान आप याद रख सकते हैं, एंड मोर पर्टिकुलरली आप याद रख सकते हैं जयपुर। और अगर आप देखेंगे तो जयपुर जो है it is a major centre of lac bangles, है ना, तो लैक जो बैंगल्स लैक की बनी हुई है तो वहाँ पे इसका मेजर सेंटर है कहाँ पे, जयपुर के अंदर। तो जयपुर को यहाँ पे मैं सम अप कर रहा हूँ। तो पॉइंट नंबर फर्स्ट जो जयपुर के बारे में याद रखना है, it was founded by Maharaja Jai Singh. Maharaja Jai Singh ने 1727 में बनाया जयपुर। इसको पिंक सिटी कहा जाता है। 2019 में रिसेंटली है ना, इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टाइटल मिला। क्यों मिला? क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स हैं। Monument number first Jantar Mantar, second Nahargarh fort, third Hawa Mahal complex, fourth Amar palace, fifth Jal Mahal. और यहाँ के जो इम्पोर्टेंट या मेजर क्राफ्ट्समैन है वो यहाँ का है बंदनी। बंदनी जो है ये एक फॉर्म ऑफ टेक्सटाइल प्रिंटिंग है यहाँ पे। एंड लास्ट में अगर आपको याद होगा तो it is a major centre for lac bangles. Let me discuss one current affair point. और करंट अफेयर पॉइंट क्या है कि यहाँ पे जो है ना सिटीज का मसला चल रहा है, यानी कि जयपुर सिटी जो है इसको टैग दिया गया यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट 2019 में।
Another city which is in news is Dholavira. कौन सी है? धोलावीरा। अगर आप धोलावीरा को देखेंगे ना तो धोलावीरा आपको मिलेगा गुजरात में, कच्छ रीजन ऑफ गुजरात। धोलावीरा जो है ये एक हड़प्पन साइट है, यानी कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी उसी में से एक साइट है धोलावीरा। और धोलावीरा को यहाँ पे in the year 2019-20 it has been submitted for nomination, यानी कि यहाँ पे क्या किया गया, धोलावीरा को सबमिट किया गया for the nomination of world heritage site, है ना, इन 2019-20। अब इस पे काम होगा, फिलहाल ये टेंटेटिव लिस्ट में है। अब यहाँ पे डिसाइड करेगा यूनेस्को कि इसको हम टैग देंगे कि नहीं। लेकिन यहाँ पे मेरा कहना क्या है, अगर आपसे पूछा गया कि रिसेंटली किस सिटी को यहाँ पे कौन सी सिटी नॉमिनेट की गई for the submission of और for the nomination of world heritage site, तो वो धोलावीरा है। लेकिन अगर आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछे कि किस साइट को या किस सिटी को recently UNESCO world heritage site का टाइटल दिया गया, तो वो जयपुर है। लेकिन अगर आपसे ऐसे पूछे कि किस सिटी को यहाँ पे सबमिट किया गया for the nomination of world heritage site, that is Dholavira. और धोलावीरा बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप इस साइट के बारे में पढ़ेंगे तो वाटर मैनेजमेंट के लिए फेमस है। और इसके साथ साथ धोलावीरा इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने अपने लास्ट ईयर के बजट स्पीच में इस साइट को मेंशन किया था। और जब भी कोई फेमस पर्सनालिटी या कोई मिनिस्टर किसी साइट को मेंशन करता है तो एक करंट अफेयर बनता है, और करंट अफेयर जो ही आता है तो ये एग्जामिनर का फोकस बनता है, एग्जामिनर के माइंड में ये बातें आती हैं, है ना, इसलिए एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। Another place which is important is Leh. अब लेह क्यों इंपॉर्टेंट है? सबसे पहला, पहली बात यह है कि ये सेकंड लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट है इंडिया, इंडिया में। कौन? Second largest district in India. सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट कौन है ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट जो है इंडिया के अंदर कौन है, है ना, ये मुझे आप, अ, कमेंट बॉक्स में यहाँ पे बताएँगे। नंबर टू, अगर आप लेह के बारे में पढ़ेंगे तो लेह के बारे में सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे आपको बहुत सारी मोनेस्ट्रीज दिखेगी, बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज यहाँ पे दिखेगी। और सबसे पहला नाम जो है ना वो आलची चोस्कूर का है। Alchi Choskhor Buddhist monastery is present in Leh. Leh is famous for Leh palace. और इसके साथ साथ आपको यहाँ पे एक और मोनेस्ट्री दिखेगी जिसे हम कहते हैं नमगयाल या विक्ट्री मोनेस्ट्री भी इसको कहा जाता है, है ना। और अगर तुम इस नमगयाल या विक्ट्री मोनेस्ट्री को देखोगे तो इसे हम सीमो गोम्पा या रेड गोम्पा भी कहते हैं, है ना। और यहाँ का जो इम्पोर्टेंट फीचर ये है, कल्चरल फीचर, वो यहाँ पे ये है कि यहाँ पे काल चक्रा जो है यहाँ पे ऑब्जर्व किया जाता है। And what is Kal Chakra? It is a holy period that is observed by Buddhists, है ना। जैसे जो, अ, मुस्लिम्स हैं वो रमज़ान यहाँ पे मनाते हैं, होली पीरियड उनका होता है। इसी तरीके से बुद्धिस्ट्स का भी होली पीरियड जो है वो यहाँ पे, अ, काल चक्रा ही है, है ना।
और इसके साथ साथ जो है, लेह के अंदर आपको एक और प्लेस मिलेगी, जिसे हम कहते हैं शांति स्टूपा, है ना? Basically it was constructed by Japanese in the year 1983 इसको शांति स्टूपा कहते हैं। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है? लेह जो है ना, ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। One because of India China clashes है ना across the line of actual control number second it is in news because of Rangdum monastery और रैंगडुम मोनेस्ट्री जो है ना रैंगडुम मोनेस्ट्री आपको सूरू वैली में दिखेगी। और सूरू वैली जो है, ये करगिल के अंदर है। तो मुझे ये कहना यहाँ पे ये है कि अगर आपसे पूछा गया कि जो रैंगडुम मोनेस्ट्री है, ये कहाँ पे है तो आपका जवाब होना चाहिए करगिल के अंदर है और एक करंट अफेयर में है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। लेह के बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कल्चरल प्लेस है, उसे हम कहते हैं ग्वालियर। क्या कहते हैं? ग्वालियर। ग्वालियर जो है, ये आपको मध्य प्रदेश के अंदर एक शहर मिलेगा। और इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ग्वालियर फोर्ट जो है, यहाँ पे लोकेटेड है। और ग्वालियर फोर्ट जो है, इसको बनाया था तोमर डायनास्टी ने। किसने? तोमर डायनास्टी ने इसको बनाया था। और ग्वालियर फोर्ट को हम जिब्राल्टर ऑफ़ इंडिया कहते हैं। अगर आपको याद होगा मेरा वर्ल्ड मैप, जब मैं political and physical division of world आपको करा रहा था, और जब मैंने आपको बताया था मेडिटेरियन सी, मैंने आपको वहाँ पे एक स्ट्रेट बताई थी, जिसको मैंने बताया था स्ट्रेट ऑफ़ जिब्राल्टर। और स्ट्रेट ऑफ़ जिब्राल्टर जो थी, वो कनेक्ट करती थी हमारे मेडिटेरियन सी को विद द अटलांटिक ओशन, है ना? स्ट्रेट ऑफ़ जिब्राल्टर मैंने वहाँ पे कहा था। इसी तरीके से जो जिब्राल्टर ऑफ़ इंडिया है, ये टाइटल दिया जाता है ग्वालियर फोर्ट को, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपसे डायरेक्टली क्या पूछेगा? आपसे पूछेगा कि आप बताओ कि जिब्राल्टर ऑफ़ इंडिया जो है, ये किसको हम कहते हैं? नीचे चार ऑप्शंस देगा, है ना? Agra fort, red fort, Gwalior fort, Nahargarh fort, तो चार में से आपको टिक करना है एक ऑप्शन को। और जय विलास पैलेस यहाँ पे ग्वालियर के अंदर ही आपको दिखेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट अगर आपको टेम्पल्स याद होगा ना, तो सास बहू टेंपल मैंने आपको वहाँ पे पढ़ाया था। और सास बहू टेंपल जो है ना, ये भी आपको ग्वालियर में ही दिखेगा, इसलिए ग्वालियर भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ग्वालियर के बाद जो नाम आता है वो है इलाहाबाद का। किसका? इलाहाबाद का। अब यहाँ पे इलाहाबाद क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसको कहा जाता है प्रयाग। क्या कहा जाता है? प्रयाग। अगर आपको मेरा जो मैंने पढ़ाया था गंगा रिवर सिस्टम, और गंगा रिवर सिस्टम में मैंने आपको बताया था कि जो यमुना है वो मिलता है गंगा को एट इलाहाबाद, और इलाहाबाद को पहले प्रयागराज कहा जाता है, है ना? It is a city in UP, है ना? And Allahabad is the meeting place of three rivers. यहाँ पे संगम होता है तीन रिवर्स का, गंगा यमुना सरस्वती। गंगा यमुना सरस्वती का मिलन यहाँ पे होता है इलाहाबाद के अंदर। सरस्वती आप बोलोगे कि ये कहाँ से आया? जो हमारा ओल्ड लिटरेचर है ना, तो वहाँ पे इस रिवर के बारे में ज़िक्र है। कहा जाता है कि ये एक पहले रिवर हुआ करता था, बाद में किसी कारण से ड्राई हो चुका है अब अब ये नहीं है। और जो आजकल का गागरा आप देख रहे हैं ना, गागरा, तो वही माना जाता है कि शायद सरस्वती था, है ना। तो गंगा, यमुना एंड सरस्वती जो हैं ये आपको मिलते हैं इलाहाबाद के अंदर, है ना। अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको बताया था कि ये गंगा है, है ना, और यहाँ पे है यमुना, और यहाँ पे ये मीट करता है कहाँ पे, इलाहाबाद के अंदर, है ना। तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा आपको ये याद रखना है कि इसको पहले कौशाम्बी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? कौशाम्बी। किसको? इलाहाबाद को कौशाम्बी कहा जाता था। अकबर ने इसका नाम रखा था इलाहाबाद। क्या? इलाहाबाद। लेकिन बाद में ब्रिटिश ने इस नाम को चेंज करके इलाहाबाद कर दिया। क्या कर दिया? इलाहाबाद। और इलाहाबाद इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे ये एक it is one of the four auspicious Hindu pilgrimage site, है ना। वाई? Because अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मनाया जाता है कुंभ मेला। क्या मनाया जाता है? कुंभ मेला। जब हम फियर्स ऑफ इंडिया पढ़ेंगे ना, तो सबसे बड़ा फियर जो इंडिया में होता है वो कुंभ मेला ही है। और कुंभ मेला जो है ये फोर हिंदू पिलग्रिमेज साइट्स पे जो है ना सेलिब्रेट किया जाता है। इलाहाबाद, नासिक, हरिद्वार, उज्जैन, वो हम वहीं पे पढ़ेंगे जब हम फियर्स एंड फेस्टिवल्स पढ़ेंगे। लेकिन आप इतना याद रखना कि ये एक प्लेस है, it is one of the site of Kumbh Mela, है ना। और लास्ट में ये इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे इलाहाबाद पिलर है। इलाहाबाद पिलर को अगर आप देखेंगे तो जो अशोका की जो इंस्क्रिप्शन है वो यहाँ पे लिखेंगे है, यानी कि अशोका ने जो वार्स किए हैं, अशोका की जो है ना, जो उसकी लाइफ रह चुके हैं, रह चुकी है ड्यूरिंग द रूल, तो वो सब कुछ यहाँ पे इंस्क्राइब करके रखा है किस पे, इलाहाबाद पिलर पे। तो इलाहाबाद के बारे में आप ये याद रख सकते हैं कि इसको हम प्रयाग कहते हैं and it is situated in UP. यहाँ पे तीन रिवर्स का मिलन होता है। इसको पहले कौशाम्बी कहते थे, अकबर ने इसका नाम जो है इलाहाबाद रखा था, लेकिन बाद में ब्रिटिश ने इसका नाम चेंज किया था। और यहाँ पे it is one of the site of Kumbh Mela and यहाँ यही वो साइट है जहाँ पे इलाहाबाद पिलर आपको मिलेगा। Number next is Varanasi. अब वाराणसी क्यों इंपॉर्टेंट है? वाराणसी इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इसको स्पिरिचुअल कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहते हैं, स्पिरिचुअल कैपिटल ऑफ इंडिया, है ना। और मैंने आपको एक कैपिटल बताई थी जिसे हम कहते हैं जो है ना, जो हमारा हैदराबाद है। हैदराबाद में मैंने आपको बताया था कि ये जीनोम वैली ऑफ इंडिया मानी जाती है because of research labs, है ना, it is genome valley of India. इसी तरीके से यहाँ पे आप याद रखेंगे कि स्पिरिचुअल कैपिटल ऑफ इंडिया जो है वो वाराणसी है। इसको पहले बनारस कहते थे। क्या कहते थे? बनारस, है ना। इसको बनारस भी कहा जाता था, काशी भी कहा जाता था पहले, है ना। It lies on the river Ganga, है ना। और Kashi Vishwanath temple which is a temple dedicated to Lord Shiva, temples के अंदर मैंने आपको पढ़ाया था। And it is also home to Banaras Hindu University, B H U जिसे कहते हैं, वो यहीं पे आपको मिलेगी वाराणसी के अंदर। वाराणसी के बाद जो नाम यहाँ पे है वो है उज्जैन। उज्जैन एक शहर है मध्य प्रदेश का and it is located on Shipra river. Hold on, hold on. जब मैं यहाँ पे आपको साइट्स पढ़ा रहा हूँ तो मैं आपको बता रहा हूँ कि कौन सी इंपॉर्टेंट साइट किस रिवर के बैंक पे है। आगरा यमुना रिवर पे है, पहले ही मैंने आपको बताया। अगरटाला जो है मैंने आपको बताया था ये हावड़ा रिवर पे है। इसी तरीके से मैंने बताया रेड फोर्ट, और रेड फोर्ट भी किस पे था, वो भी यमुना रिवर पे ही था, है ना। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि एक और साइट जिसको मैंने बताया था कि जो मिशपी रिवर पे था, वो कौन सी साइट थी वो आप देख लेना खुद है, मुझे याद नहीं आ रहा है इस वक्त। लेकिन उज्जैन यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो that is located on Shipra river. Ujjain is located on Shipra river. Ujjain was the capital of Avanti kingdom, है ना। ये अवंती किंगडम की कैपिटल रह चुकी है, इतना आप यहाँ पे याद रखेंगे। It is also called Suvarna Shringa, इसको सुवर्णा श्रृंगा भी कहते हैं। इसके बाद जो यहाँ की मेन अट्रैक्शन है ना, वह है महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंगा। कौन? महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंगा। और इसके अलावा आपको देखिएगा Ujjain Simhastha, and Ujjain is also one of the site of four auspicious Hindu pilgrimage sites in India, जहाँ पे कुंभ मेला मनाया जाता है। कुंभ मेला जो है ना, ये इंडिया का एक बहुत ही बड़ा फेयर है। और अगर आप देखेंगे चार जगह पे ये सेलिब्रेट किया जाता है, इलाहाबाद यूपी के अंदर, हरिद्वार उत्तराखंड, उज्जैन एमपी एंड नासिक महाराष्ट्र, है ना। चार रिवर्स पे कुंभ मेला सेलिब्रेट किया जाता है। तो उज्जैन, और इससे पहले मैंने आपको एक साइट बताई थी जिसे हम कहते थे इलाहाबाद। फिलहाल दो साइट्स हमने देख लिए और बाद में हम इसको डीप में पढ़ेंगे। तो इसके बाद जो इम्पोर्टेंट यहाँ पे साइट है उसे हम कहते हैं कोलकाता। अब कोलकाता क्यों इंपॉर्टेंट है? Because this is a city of joy, इसे हम सिटी ऑफ जॉय भी कहते हैं। Point number first. Point number second, it is located on the banks of Hooghly river. जब मैं गंगा आपको पढ़ा रहा था, जो ही गंगा फरक्का पे पहुंचता है, इधर देखो इधर देखो, जो ही जो गंगा है ये फरक्का पे पहुंच जाता है, जो कि ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट है गंगा का इंडिया के अंदर। तो यहाँ पे दो डिस्ट्रीब्यूटर्स होती हैं, एक हुगली मैंने आपको बताया था जो कोलकाता के थ्रू पास करती हैं, एंड दूसरा जो है it continues in Bangladesh by the name Padma, है ना। अब जो ये हुगली रिवर है, इसी हुगली रिवर के बैंक्स पे आपको दिखेगा कौन? कोलकाता, है ना। इसको हम city of furious and creative energy भी कहते हैं। क्या कहते हैं? City of furious and creative energy भी इसको कहा जाता है।
Another thing is Victoria Memorial, ये यहाँ का फेमस मॉन्यूमेंट है। Victoria Memorial is located in Kolkata, West Bengal. J K S S B class fourth का पेपर उठाओ, फर्स्ट मार्च पे जो कंडक्ट किया गया था, विक्टोरिया मेमोरियल वहां पे पूछा था। और विक्टोरिया मेमोरियल के बारे में कुछ नहीं पूछा था, खाली इतना पूछा था कि जो विक्टोरिया मेमोरियल है ये कहाँ पे है, है ना। तो वहां पे चार ऑप्शंस दी थी और चार ऑप्शंस में से आपको टिक करना था किसको, वेस्ट बंगाल को। एंड अनदर पॉइंट इज, यहाँ पे आपको हावड़ा ब्रिज भी दिखेगा। कौन? हावड़ा ब्रिज। और अगर मैं टेम्पल्स की बात करूं तो दक्षिणेश्वर काली टेम्पल है ना, Dakshineswar Kali temple and S T Paul's cathedral. यहाँ पे आपको एक चर्च भी दिखेगा जिसे हम एस टी पॉल्स कैथेड्रल कहते हैं। तो इतना आपको याद करके जाना है, है ना। तो कोलकाता जो है हुगली रिवर पे है, है ना। आगरा जो है यमुना रिवर पे है, तो दिल्ली भी यमुना रिवर पे ही है, रेड फोर्ट भी यमुना रिवर पे ही है, अगरतला जो है हावड़ा रिवर पे है, है ना। इतना आपको या-, याद रखना है। इलाहाबाद जो है गंगा रिवर पे है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट है अमरावती। अमरावती जो है it is a city in Andhra Pradesh. तो पहले ही अमरावती न्यूज़ में है। क्यों न्यूज़ में है? क्योंकि आंध्र प्रदेश जो है, आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट की डिमांड थी कि हमारी स्टेट में जो है तीन कैपिटल्स होनी चाहिए, Amaravati, Kurnool and Visakhapatnam. Executive, legislative and judiciary capital अलग-अलग यहाँ पे आंध्र प्रदेश चाहती थी, क्योंकि Telangana in the year 2014 was extracted from, uh, Andhra Pradesh. ये तेलंगाना है एंड ये आंध्र प्रदेश है, और दोनों की जो जॉइंट कैपिटल थी वो हैदराबाद थी, है ना। और जो तेलंगाना है इसकी कैपिटल हैदराबाद ही है। अब आंध्र प्रदेश जो है इसको डिसाइड करना था कि ये क्या कैपिटल रखेगी। आंध्र प्रदेश ने बाद में डिसाइड किया था कि ये तीन कैपिटल्स रखना चाहती है, अमरावती, कुरनूल एंड विशाखापट्टनम, है ना। इतना यहाँ पे आप याद रख सकते हैं। आपसे डायरेक्टली पूछेगा कि किस स्टेट ने यहाँ पे तीन, अ, जो कैपिटल्स की डिमांड की थी, तो वो आंध्र प्रदेश ही है। अलग-अलग कैपिटल्स, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, है ना। इतना आप यहाँ पे याद रख सकते हैं। And the famous attraction is Amara Lingeshwara temple. Amara Lingeshwara temple is located in Amaravati, है ना। और यहाँ पे आपको दियाना बुद्धा का स्टैचू मिलेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है को Kondaveedu fort is located in Amaravati. कौन? Kondaveedu fort is located in Amaravati. और उंडावली केव्स भी आपको यहाँ पे दिखेगी। केव्स में मैंने आपको बहुत सारी केव्स दिखाई थी, सेसपोल केव्स मैंने लेह में बताई थी, है ना, आपको याद होगा वो। Ajanta, Ellora, Elephanta caves in Maharashtra and, uh, Badami caves in Karnataka. तो बहुत सारी केव्स हैं, आप उसको रिपीट कीजिएगा और खुद देखिएगा उनको।
हम इस लेक्चर को यहाँ पे एंड कर रहे हैं, आज का लेक्चर। और आज के लेक्चर में हमने क्या क्या पढ़ा? सबसे पहले हमने पढ़ी पिंक सिटी, और पिंक सिटी जो है, पिंक सिटी जयपुर की है। सबसे पहले सिटी हमने यही पढ़ी। पिंक सिटी के बाद हम गए लेह, है ना, हमने लेह को डिस्कस किया। और लेह के बाद जो है हमने स्टार्ट किया ग्वालियर। ग्वालियर के बाद इलाहाबाद। इलाहाबाद जो है, इलाहाबाद के हम बाद हमने स्टडी किया वाराणसी। वाराणसी के बाद उज्जैन, उज्जैन के बाद कोलकाता, इसके बाद अमरावती। कल हम स्टार्ट करेंगे मांडू से, है ना। So these are important points and ये इम्पोर्टेंट भी हैं ये साइट्स कल्चरली। और अगर आप देखेंगे कि indian art and culture में एक दो क्वेश्चंस जो हैं इस टॉपिक से आपके पूछे जा सकते हैं। तो इस टॉपिक को हम यहाँ पे ही रखते हैं और हम नेक्स्ट लेक्चर में मांडू से हम स्टार्ट करेंगे और जितनी भी बाकी साइट्स इंडिया के अंदर हैं उनको भी यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, जहाँ पे हम मांडू से अब स्टार्ट स्टार्ट करेंगे। Till then, stay home, stay safe and God bless you all.